स्वागत आप सबका पीएसएल के मैच नंबर आठ के अंदर। मुकाबला है यहाँ पे इस्लामाबाद यूनाइटेड बनाम क्वेटा ग्लैडिएटर्स के बीच में, जो खेला जाएगा gaddafi stadium lahore के ऊपर। मैच टाइमिंग है शाम के साढ़े सात बजे। तो बहुत ही बढ़िया आपको यहाँ पे मैच इसलिए देखने को मिलेगा क्योंकि दोनों टीम्स के अंदर बड़े अटैकिंग क्रिकेटर्स हैं। बात करते हैं पहले इस्लामाबाद की, इनके पास कॉलिन मनरो, एलेक्स हेल्स है। फिर बात के अंदर इस टीम में आते हैं सलमान अली आगा जो अटैकिंग खेल रहे हैं, शादाब खान, आजम खान। क्वेटा की बात करते हैं, रॉय और शाउट शाकिल ओपन करते हैं। फिर बाद में रदरफोर्ड है, राइली रशवा है, ख्वाजा नफे भी अटैकिंग शॉट्स खेलते हैं। तो आपको एक टॉप क्लास मैच देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले पॉइंट टेबल का रुख करते हैं, फिर मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा। तो आप देखो, ये नंबर टू वर्सेस नंबर थ्री की बैटल है। क्वेटा ग्लैडिएटर्स दो मैच खेली, दोनों मैचेस के अंदर इनको जीत मिली है। इस सीजन के अंदर बहुत बेहतर टीम दिखी है। इस्लामाबाद दो में से एक मैच जीती है, एक हारी है। वैसे बहुत अच्छी टीम है, अच्छे इनके पास क्रिकेटिंग शॉट्स है टीम के प्लेयर्स के पास, तो देखने लायक मैच होगा। तो सबसे पहले हम pitch report देखेंगे कि यहाँ की कंडीशंस कैसी होती है और अभी तक इस वेन्यू के ऊपर जितनी पिचेस हुई है उन पे हमने क्या ट्रेंड देखा है, स्टेडियम के डायमेंशंस क्या है, फिर इसके बाद हर एक प्लेयर के स्टैट्स देखेंगे और आखिरी के अंदर मैचअप्स। और एक और इंपॉर्टेंट चीज है, इस मैच में मोस्ट ऑफ the जो फैंटेसी प्लेयर्स है वो शादाब खान को कैप्टन करेंगे, बट वाइस कैप्टन किसको करना है? क्या रॉय आपके लिए ऑप्शन हो सकता है? राइली रशो को टीम में लेना है या नहीं? मैं वाइस कैप्टनसी की बात नहीं करूंगा क्योंकि उसका जो मैचअप है आप देखिए अगेंस्ट शादाब खान बहुत खराब रहा है। बारह इनिंग्स के अंदर छह बार आउट हुआ शादाब खान के सामने, पैंसठ बॉल के अंदर मात्र चौसठ रन है। ऐसे आपको एक और मैं इंटरेस्टिंग मैचअप बताता हूँ, ऐसे बहुत सारे मैचअप्स ऐसे। ये देखो, Alex Hales versus Mohammad Hasnain, छह इनिंग्स में चार बार आउट किया है, इकतीस बॉल के अंदर तैंतालीस रन देके। कॉलिन मनरो वर्सेस मोहम्मद आमिर का होता है, पंद्रह इनिंग्स में पांच बार आउट किया हुआ है। तो ये जो टैक्टिकल डेटाज आपको बहुत हेल्प करती है। शादाब वर्सेस मोहम्मद आमिर, सत्रह बॉल के अंदर तीन बार आउट किया है, पांच इनिंग्स में बीस रन देके। और अपने रॉय साहब का भी एक स्ट्रगल आपको देखने को मिल सकता है अगेंस्ट शादाब, तीस बॉल इकतालीस रन, सात इनिंग्स में तीन बार आउट किया। ऐसे बहुत से और भी मेरे पास फैक्ट्स है जिनके बारे में अभी डिस्कस करेंगे। आपको करना क्या है, वीडियो पूरा देखना है। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्या फायदा है। शाम के सात बजे टॉस होता है, छह बज के पचास मिनट पे pitch report आती है, तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे दिया हुआ है। जो पिच की फोटो रहेगी वो भी पोस्ट करके आपको दे दूंगा मैं, डायमेंशन जो मेरे को मिलता है, जो भी डेटा मिलेगी आपको मिल जाएगी यहाँ पर। gaddafi stadium lahore, इस वेन्यू पे कल डे गेम हुआ था, पेशावर ज़ाल्मी अगेंस्ट कराची किंग्स, इक्कीस तारीख थी वो। उसमें क्या हुआ था, पेशावर ज़ाल्मी पहले बैटिंग करने आती है, 154 रन पे ढेर हो जाती है। हुआ क्या था उसके अंदर, वह बस ये था, बाबर आजम चला था उस टीम से और कोई नहीं चला। रोवन पॉल ने हल्का सा साथ दिया। और कराची किंग्स आती है, पॉली भाई की इनिंग्स गजब की थी, 48 या 49 रन की इनिंग्स, 16.5 ओवर्स के अंदर टारगेट चेस कर लिया। तो जो विकेट है ना गद्दाफी का, ये बहुत बेटर है एज कंपेयर टू मुल्तान। मुल्तान का जो ट्रैक है थोड़ा सा स्लो है और ट्रिकी पीछे टैकी पीछे वो बॉल फंस के आती रुक के आती है, बट यहाँ पर ऐसा नहीं है इतना। 187 बना, 7 विकेट के नुकसान पे, टारगेट चेस हो गया, 5 बॉल रहते, 206 बना और टीम ने 190 बना दिया, 195 बना, टीम ने यहाँ पर चेस कर लिया इस्लामाबाद ने अगेंस्ट लाहौर, जो पीएसएल का मैच नंबर 1 था, करीबन 10 बॉल रहते, 163 टीम ने 159 बनाया, 192 बना, टीम ने 154 बनाया। तो अच्छा स्कोरिंग वेन्यू है ये। इस वेन्यू के ऊपर इस्लामाबाद यूनाइटेड 13 में से 6 मैचेस जीती है, ठीक रिकॉर्ड रहा है। क्यूटा अपना ये सीज़न बहुत बेहतर लेके चल रही है, ये अलग टीम है, 12 में से 4 मैचेस जीते हैं, बट इन आंकड़ों पे आप मत जाइए। बैटिंग फर्स्ट एक मैच जीता गया है इस पीएसएल के अंदर, इस वेन्यू के ऊपर 4 मैचेस हुए हैं, उनमें 3 मैचेस चेस करते हुए जीते गए हैं। प्रति ओवर 8.65 के आसपास रन बनता है। और इस वेन्यू के ऊपर जो लास्ट मैच हुआ था कराची वर्सेस पेशावर जालमी का, उस मैच में 10 विकेट पेसर का था, 3 विकेट वहाँ पे स्पिनर्स के थे। अभी हम पूरा विकेट कॉलम को समझते हैं। पिछले 4 मैचेस के अंदर पेसर्स ने 28 विकेट निकाला है, पहली बारी में 20 है, बहुत इंपॉर्टेंट रह रहा है, और दूसरी बारी के अंदर 8 विकेट है। तो आपको क्लियर कट सिग्नल मिल रहा है क्या करना है। राइट आर्म पेसर का 15, लेफ्ट आर्म पेसर्स का 13 विकेट है। बहुत अच्छी बॉलिंग करते हैं लेफ्ट आर्म पेसर्स भी। स्पिनर्स के 13 विकेट है, पहली बारी में 6, दूसरी बारी के अंदर 7, ऑफ स्पिनर्स का 2, लेग स्पिनर्स का 6, चाइनामैन का 1 और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 4 विकेट है। अब पिच की फोटो देखते हैं। <coughs> जो कल मैच हुआ था ना, डे गेम था, तब की पिच की फोटो आप मैच नंबर 6 देख सकते हो, लिखा हुआ आ रहा है। ये देखो बहुत बढ़िया ट्रैक था, हल्का सा ड्राई था, इसलिए जो आ, मिर्ज़ा मीर हमजा थे डेथ और में आके कटर्स डाल के विकेट निकाल के गए। डैनियल सैम्स ने वो किया था, हसन अली भी वही काम कर रहे थे। तो ये मैच नंबर 4 में पिच ऐसी थी जब नाइट गेम हुआ था, मैच नंबर 2 में पिच ऐसी, मैच नंबर 1 के अंदर ऐसी थी। तो अभी तक 4 मैच में चारों मैच के मैंने आपको पिच की फोटो दिखा दिया, ठीक है। और डायमेंशंस देखते हैं। पिछले मैच में 61 स्क्वायर 70 और सामने 81 थी। इससे पहले 74 और 61 स्क्वायर, सामने 82, और ये देख सकते हैं आप 70 और 69 सामने 82। ये स्टेडियम का व्यू आप देखो, पास ही में ओके ग्राउंड है, बहुत ही प्यारा स्टेडियम लगता है ये देखो, बहुत अच्छी यहाँ पे लाइटिंग्स है और बहुत अच्छा ग्राउंड है वाला। ये देख सकते हैं आप स्टेडियम का व्यू। कैसी लगी pitch report मेरे को कमेंट करके बताना, चैनल पे न्यू सब्सक्राइब कर लो। और इस मैच के अंदर पहली बार में कितने रन बन रहे हैं ये बताना मेरे को, और कौन होगा हाईएस्ट रन स्कोरर फ्रॉम इस्लामाबाद, ये देखने लायक होगा।
और जो ये टीम है ना इस्लामाबाद, उसने मार्टिन गप्टिल को साइन किया है फॉर द मोहम्मद वसीम, जो यूएई के प्लेयर है वसीम, वो नहीं आ रहे। दोनों टीम्स ने सत्रह मैच खेले हैं, ये इस्लामाबाद नौ जीती है, क्वेटा आठ जीती है। ग्यारह की बात करते हैं तो एलेक्स हेल्स ओपन करता है कॉलिन मंड्रो के साथ, सलमान अली आगा वन डाउन है, फिर आपको शादाब खान, जॉर्डन कॉक्स, आजम खान, इमाद वसीम, फ़हीम अशरफ, नसीम शाह, टिमा मिल्स, उबैद शाह दिख जाएंगे। अब टीम चाहे तो मार्टिन गप्टिल को भी खिला सकती है, बट ये ये वाला मैच तो नहीं खेलेंगे, अगला मैच खेलेंगे अगर खेलते हैं तो भी। जसन रॉय ओपन करेंगे सऊद शकील के साथ, ख्वाजा नफे इमर्जिंग प्लेयर है, कमाल के बैटर है ये, और राइली रशवा आपको दिख जाते हैं कप्तान, सरफराज, रदरफोर्ड, अखिल, मोहम्मद वसीम, मोहम्मद आमिर, अबरार और मोहम्मद हसनैन। कॉलिन मंड्रो आठ मैच खेल चुका है इस टीम के खिलाफ, रन अच्छे बनाए इसने क्वेटा के खिलाफ, तीन सौ सत्ताईस रन है, वन एट्टी फोर का स्ट्राइक रेट है, बैटिंग फर्स्ट तीस, जीरो, इकतीस, बहत्तर, नब्बे, अड़तीस, चेस के ऊपर तीन, नब्बे, नब्बे, तिरसठ। तो ये आठ मैचेस हेड टू हेड खेल के दो बार फ्लॉप हुआ है। ये जीरो रन की पारी बैटिंग फर्स्ट में, चेस के ऊपर तीन की। वेन्यू पे छः मैच खेला है, जी हाँ मनरो, वन सिक्सटी सिक्स रन है, एक सौ छत्तीस का स्ट्राइक रेट है, बैटिंग फर्स्ट एट्टी सेवन नाबाद, चेस पे पचास, दो, अठारह, चार, पाँच। रिसेंट फॉर्म बहुत बड़ा कंसर्न रहा, आप खुद देख सकते हैं, आठ, पाँच, सत्ताईस, छः, सात, इक्यावन, सोलह, चार, जीरो, पचास, छः, बाईस। देखते हैं इस मैच में क्या कर पाता है। जो इनकी टेक्निक है वो see the ball hit the ball formula होता है। सामने मोहम्मद आमिर होंगे जिनके सामने पंद्रह इनिंग्स में पांच बार आउट हो चुका है, उसको वो कैसे खेलेगा देखने लायक होगा। रिसेंटली मोहम्मद अली ने स्विंग कराते हुए उसका आउट किया था, आमिर भी स्विंग कराते हैं पावर प्ले में। एलेक्स हेल्स छः मैचेस के अंदर भाई का वन सिक्सटी फोर रन है, वन फिफ्टी टू का स्ट्राइक रेट है, बैटिंग फर्स्ट twenty nine, twenty two, sixty two, chase के ऊपर सोलह, तेईस, बारह। पीएसएल के अंदर देखते हैं किस तरह से इस मैच में खेल पाते हैं। हसनैन के पास इनका फ़ोन नंबर है। वेन्यू भी ग्यारह मैचेस खेला है, चार सौ छः रन है, फोर्टी थ्री की औसत है, डेढ़ सौ का स्ट्राइक रेट है, बैटिंग फर्स्ट अस्सी नाबाद, बासठ, पच्चीस, अठारह, चेस के ऊपर बासठ, अड़तीस, एक, सत्ताईस, सत्तावन, छत्तीस। <clears throat> जो gaddafi stadium वैसे आमतौर पर बैटिंग सरफेस होता है, और देखते हैं क्या कर पाते हैं इस गेम के अंदर। कैचेस अच्छे पकड़ लेते हैं, ये एक फ़ायदा इनका ये भी है। हेड टू हेड के अंदर थोड़े से नंबर्स शांत रहे, ऐसे वेन्यू के ऊपर इसने बहुत अच्छा खेला है। सलमान अली आगा पाँच मैचों में एक सौ सत्तर रन है, second back to back fifty है इसकी पीएसएल के अंदर, और इसी वेन्यू के ऊपर आई पिछली वाली सिक्सटी फोर किया था यहाँ पे जो पहला मैच था अगेंस्ट लाहौर। वेन्यू के ऊपर दो मैच में एक रन है, बैटिंग फर्स्ट करते हुए।
Jordan Cox head to head yet to play, venue yet to play, form forty one fifty seven दो जीरो चार छब्बीस इक्कीस अड़तीस नाबाद। ठीक ठाक फॉर्म में चल रहा है पिछले द हंड्रेड से। और देखते हैं इस मैच में क्या कर पाता है। आजम खान <clears throat> चार मैचेस में वन नाइन्टी सेवन रन है। इनके पिताजी इस टीम के कोच रह चुके हैं, I think batting assistant coach है शायद वो। चार मैचेस में वन नाइन्टी सेवन रन है इस टीम के खिलाफ। जब भी बैटिंग करते हैं अच्छा खेलते हैं। Sixty five, zero, ninety seven, chase के ऊपर पैंतीस, क्योंकि सामने वाली टीम के पास कोई खास स्पिनर नहीं है क्वेटा के पास, ये रीज़न रहा है पहले। अभी तो उनके पास अबरार अहमद है, वो देखते हैं किस तरह से आजम खान के सामने बॉलिंग करेगा। वेन्यू के ऊपर सोलह मैच खेला, दो सौ इकसठ रन है, एक सौ छत्तीस का स्ट्राइक रेट है, छः कैच तीन स्टंपिंग है। देखने लायक होगा इस मैच में आजम खान का रोल, थोड़ी सी नज़र रहेगी इस प्लेयर पे। इमाद वसीम का पंद्रह मैच में एक सौ अड़तीस रन है, उन्नीस विकेटें। रिसेंट फॉर्म बहुत ख़राब रहा है भाई का, क्या ही कहने अभी। उन्नीस विकेट्स नहीं है भाई साहब, ये दस विकेट आएगा, आप खुद ही पढ़ सकते हैं। बॉलिंग फर्स्ट में पाँच मैच में पाँच विकेट है, बॉलिंग सेकंड के अंदर दस मैच में पाँच विकेट है, तो पाँच पाँच होता है दस, वो नाइन के साइड में ज़ीरो होता है, इस वजह से मेरा नाइन टाइप हो गया, ये तो मेरी खुद की गलती है। आठ मैच में विकेटलेस गए और वेन्यू के ऊपर तैंतीस मैच खेला है, चार सौ रन है, सत्ताईस विकेटें हैं। पार्टी टूर्नामेंट में अभी तक लगा नहीं इमाद वसीम खेल रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से दो मैचेस में प्रदर्शन दिया है कोई खास दिया नहीं। शादाब खान का बारह मैचेस में डेढ़ सौ रन है, चौदह विकेटें हैं, एट पॉइंट थ्री की इकोनॉमी है। बॉलिंग फर्स्ट छः मैच में दो विकेट है सिर्फ, बट बॉलिंग सेकंड में बहुत घातक फुल होता है, आठ मैचों में बारह विकेटें हैं। वेन्यू के ऊपर छब्बीस मैच खेला है, दो सौ अस्सी रन है, छब्बीस विकेट्स है और इसी वेन्यू के ऊपर इसने लास्ट टाइम चौहत्तर रन की नाबाद पारी खेली थी। ये दर्शाता है कि विकेट्स बहुत बेहतर होता है। फ़हीम अशरफ ग्यारह मैचेस में डेढ़ सौ रन है, पंद्रह विकेटें हैं। बॉलिंग फर्स्ट के अंदर चार मैच में बारह, बॉलिंग सेकंड के अंदर सात मैच में तीन विकेट है। रोटेट कर सकते हैं आप इसको बॉलिंग फर्स्ट में, तीन ओवर तो मिलते हैं इसको most of the time bowling first के अंदर। वेन्यू पे पच्चीस मैच में बीस विकेट्स है, तीन सौ चार रन है और स्ट्रगल रहा है इस बंदे का। वैसे सच्चाई बताऊं तो मैं पिछले एक दो साल के अंदर एशिया कप में भी इसको खिलाया गया था उस टाइम पे, और टेस्ट टीम का भी हिस्सा रहा था, कुछ नहीं किया था भाई ने। नसीम शाह क्या स्पेल था लास्ट गेम में, एक्स प्लेयर है, ट्रेड हुआ था अगर आपको नहीं पता। ये जो क्वेटा के प्लेयर थे नसीम शाह, तो क्वेटा ने क्या कहा कि आप मेरे को अबरार और मोहम्मद वसीम दे दो, ठीक है, मैं आपको नसीम शाह दे दूंगा। तो क्वेटा ने नसीम शाह इनको दे दिया, उन्होंने दो प्लेयर्स अच्छे ले लिए। वेन्यू के ऊपर बारह मैच में चौदह विकेटें हैं और ठीक ठाक फॉर्म रहा है इस बंदे का। पिछले मैच में अच्छे रिदम में दिखा था, पहले मैच में रिदम में नहीं था ये।
Ubaid Shah head to head yet to play, venue पे विकेटलेस गया था, एक ओवर का स्पेल था उसके अंदर। टिमा मिल्स एक मैच के अंदर हेड टू हेड खेला था बट इसकी बॉलिंग नहीं आई थी। वेन्यू के ऊपर दो मैचों में चार विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट में आप ड्रॉप नहीं कर सकते। हैदर अली के स्टैट्स दिए हैं, Rumman Raees, Martin Guptill, Rumman Raees के देख लो, ये अपने मार्टिन गप्टिल भाई है, अभी रिसेंटली सेंचुरी लगाई थी इसने ऑकलैंड वर्सेस ओटागो के एलिमिनेटर फाइनल के अंदर, फोर्ड ट्रॉफी के अंदर। कासिम अकरम ये दिया हुआ है, मैथ्यू फोर्ड, शहाब खान ये भी बहुत प्यारा बॉलर है, लाइक जानदत खान। पिछले मैच में नसीम का पहला, तीसरा, पांचवा, उन्नीसवां था, फ़हीम का दूसरा, चौथा, बहुत मार खाया था उसी में। उबैद शाह का छठवां, बारहवां, इमाद का सातवां, नौवां, चौदहवां, सोलहवां, शदाब का ग्यारहवां, तेरहवां, पंद्रहवां, सत्रहवां, टिमा मिल्स का आठवां, दसवां, अठारहवां, बीसवां था। रॉय छः मैचेस में वन एटी सिक्स रन है, बैटिंग फर्स्ट सत्रह, चेस के ऊपर तीन फिफ्टी है, साठ, नाबाद जीरो, पचास, चौवन, पाँच, वेन्यू के ऊपर नौ मैच में तीन सौ चार रन है <clears throat> और अच्छे क्रिकेटर है और पसंद आएगा इनको ट्रैक स्पेशली जिस तरह से होता है, बॉल बैट के ऊपर अच्छी गति से आती है, सपाट ट्रैक होते हैं यहाँ। Saud Shakeel yet to play head to head, head to head खेला ही नहीं बेचारा, सच्चाई बताऊँ तो मैं कहीं नहीं खेला है। वेन्यू के ऊपर छः मैच एक सौ बावन रन है, पहले मैच में चौहत्तर किया, पीएसएल में दूसरे में चालीस किया। क्लास इसके पास टच एलिगेंस है, इसके लिए जाना जाता है। ख्वाजा नफे अपने एग्रेशन के लिए जाना जाता है, पिछले मैच में शानदार साठ रन की नाबाद पारी थी, अपनी टीम को जीत दिलाने के अंदर इनका बहुत बड़ा योगदान था, क्योंकि रैली रशवा या रॉय, साउथ शाकिल सब आउट हो गए थे। ख्वाजा नफे अकेला वहाँ खड़ा था, कह रहा था मैं बनाऊंगा रन्स। क्या पारी थी भाई इस बंदे की। ये शाहीन शाह अफरीदी का मिक्सचर लगता है मेरे को देखने के अंदर, आप देखो भाई को स्माइल भी वैसी है, साइड में डिम्पल आ रहे हैं छोटे छोटे। राइली रशवा चौदह मैचेस के अंदर दो सौ दस रन है, एक अर्धशतक है। बैटिंग फर्स्ट दस मैच में वन नाइन्टी वन, चेस के ऊपर दो मैचेस में उन्नीस रन है। कोई खास आंकड़े नहीं रहे, चल गया तो चल गया, आउट ऑफ फॉर्म रहा वैसे ये। अठारह चौदह दस जीरो दस तेरह एक जीरो बयासी उनतीस, ऐसी पारी आपको पता नहीं कब आ जाएगी बयासी रन की इनकी, कभी भी आ सकती है, बट अभी फिलहाल मैचेस तो अगेंस्ट है। वेन्यू पे सोलह मैच तीन सौ उनतीस रन है, दो फिफ्टीज़ है बैटिंग फर्स्ट पे, एक चेस के ऊपर है, तो तीन फिफ्टीज़ है भाई की सोलह मैचेस में इस मैदान पे। रदरफोर्ड ये थोड़ा अच्छे फॉर्म में, जिसको आप प्रीफर कर सकते हैं ओवर राइली रशवा, अगर आपको थोड़ा रिस्क लेने का मन हो, अगर आप जिगरा रखते हो, स्टैट्स को फॉलो करते हो तो। पाँच मैच में एक सौ इक्कीस, बैटिंग फर्स्ट सत्तर, नाबाद सोलह, चेस के ऊपर छः, नाबाद उनतीस। वेन्यू पे छः मैच खेला है, एटी टू रन है, और इसने रिसेंटली एडम जैम्पा को भी बहुत अच्छा खेला था, जो हमने वेस्ट इंडीज़ वाली सीरीज़ कवर करी थी, तो स्पिन अच्छा खेल लेता है लेग ये, और सामने शदाब होगा, राइली रशवास के सामने फंस जाता है, बट जब ने रदरफोर्ड है वो कहता है भाई साहब मैं लपेटूंगा ना, क्यों टेंशन ले रहे हो आप सब, ऐसा प्लेयर है ये। तो देखते हैं इस मैच के अंदर क्या कर पाता है ये। सरफोरा सत्रह मैच में साढ़े तीन सौ रन, हमेशा कह रहा है कि चेस के ऊपर थोड़ा बेटर खेलते हैं, नौ मैचेस में दो सौ बत्तीस, बैटिंग फर्स्ट में सात मैच में एक सौ अठारह। रीज़न ये था, मैंने आपको पहले भी कहा, चेस के ऊपर इसके आ, इनकी टीम कोलेप्स कर जाती थी तो ये आके थोड़ी बहुत रन करते थे। उनचालीस मैच मैदान पे 636 रन से 26 की औसत है। पिछले मैच में अच्छा दिखा था, ग्यारहवें आउट हो गया, कवर्स के ऊपर कैच दे मारे। Akhil yet to play head to head, venue के ऊपर दो मैच में तीन विकेट, बॉल सेकंड। पिछले मैच में बहुत बेहतर स्पेल था इनका, आई थिंक वो डे गेम था शायद, नहीं नाइट ही था यार। मोहम्मद वसीम एक्स क्रिकेटर है, वेन्यू के ऊपर ग्यारह मैच में नौ विकेटें हैं और ग्यारह की इकोनॉमी है, थोड़ा सा एक्सपेंसिव रहा है बॉलिंग के मामले में, फिफ्टी एट रन है, बट इस गेम में अच्छा योगदान होगा क्योंकि सामने सारे पावरफुल हिटर्स है, वसीम के लिए एक अच्छा मौका है। तो आमिर का बारह में बारह विकेट्स है, वेन्यू के ऊपर ग्यारह मैच में चौदह विकेटें, साढ़े छः की इकोनॉमी है। अबरार एक्स प्लेयर, वेन्यू के ऊपर छः मैच में सात विकेट है भाई का। हसनैन का छः मैचों में दस विकेट है, एट के अंदर बॉलिंग फर्स्ट में बहुत अच्छे आंकड़े हैं, तीन मैच में सात, बॉलिंग सेकंड के अंदर तीन में तीन। वेन्यू पे ग्यारह मैच में नौ विकेट है, उनमें से बॉलिंग फर्स्ट के अंदर आठ मैच में नौ, बॉलिंग सेकंड में तीन बार विकेट लेस गया है। तो ट्राई कर सकते हैं बॉलिंग फर्स्ट में, अच्छा बॉलर है। लॉरी इवांस, उस्मान कादिर, इनके पास एक बहुत अच्छा लेग स्पिनर है, बट ज़रूरत नहीं पड़ी अभी तक कोई खास। अबरार है because. <coughs> स्टार्टिंग ओवर देखो, पिछले मैच में अखिल का था, पहला, तीसरा, दसवां, चौदहवा, आमिर का दूसरा, चौथा, सत्रहवां, उन्नीसवां, वसीम का पांचवा, ग्यारहवां, पंद्रहवां, बीसवां, हसनैन का छठवां, आठवां, तेरहवां, अठारहवां, अबरार का सातवां, नौवां, बारहवां, सोलहवां। अबरार का एक ओवर सिक्सटीन या फिफ्टीन ओवर के आसपास कराया जाता है जब डेथ ओवर स्टार्ट होते हैं। एलेक्स हेल्स वर्सेस हसनैन, इकतीस बॉल फोर्टी थ्री रन, छह इनिंग्स में चार बार आउट किया। मनरो वर्सेस आमिर, स्टार्टिंग में आपको बताया मैंने, अखिल ने इनको आठ इनिंग्स में दो बार आउट किया, फोर्टी फोर बॉल के अंदर साठ रन देके। दोनों साथ में खेल चुके हैं टीकेआर के लिए। सलमान अली आगा, टीकेआर मतलब ट्रिनबागो नाइट राइडर्स, सीपीएल की टीम है। शादाब खान अगेंस्ट आमिर, सत्रह बॉल बीस रन, पांच इनिंग्स में तीन बार आउट किया है। आजम खान कोई स्पेशल मैचअप नहीं है, आ, ये यार थोड़ा सा हटके पिक हो सकता है इस गेम में। बस वो अबरार अहमद को ये पहली बार खेलेंगे क्योंकि वो उनके टीममेट रह चुके हैं, दोनों ने नेट्स के अंदर एक दूसरे को खेला होगा। अब किसने किसको कैसे रीड किया था नेट्स में वो तो दोनों ही जाने। हैदर अली अगेंस्ट आमिर, छः बॉल दस रन, दो में दो। इमाद भाई फ़हीम अगेंस्ट हसनैन, छः बॉल आठ रन, तीन में दो। आमिर ने भी इसको दो बार आउट किया है। कॉक्स वर्सेस आमिर, नौ बॉल चौदह रन, दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है। गप्तिल भाई का भी दिया है मैंने, ऐसा नहीं है। रॉय अगेंस्ट शदाब, सात में तीन बार आउट किया, तीस बॉल में फोर्टी वन। इमाद ने भी इसको एक सौ पचपन बॉल के अंदर एक सौ छिहत्तर रन के पंद्रह इनिंग्स में चार बार आउट किया है। And Khawaja Nafay left arm orthodox उनके सामने आउट होता है, सामने इमाद है जो भाई बहुत अच्छी बॉलिंग कर लेता है। रैली रशवा अगेंस्ट शदाब, पैंसठ गेंद चौंसठ रन, बारह इनिंग्स में छः बार आउट किया है। और तो कोई खास मेरे को मैचअप लगा नहीं, बस वही है एक।
रदरफर्ड अगेंस्ट कोई खास नहीं। सरफराज वर्सेस फहीम, छत्तीस बॉल फोर्टी टू रन, सात इनिंग्स में चार बार आउट किया है। रोमान रईस ने भी इसको पाँच इनिंग्स में दो बार आउट कर रखा है। लॉरी वांस आपको दिखेंगे नहीं, बहुत कम चांसेस है। और लीडर बोर्ड चल रही है, आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं करोड़ रुपए की पाकिस्तान सुपर लीग के अंदर। और फ़ायदा यह है कि आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, समझो आपने डिपॉजिट किया दस हज़ार रुपये एक बार इसके ऊपर, फिर आप जीतते जा रहे हो, आप इन्वेस्टमेंट करते जा रहे हो, करते जा रहे हो, आपका पाँच छः लाख का इन्वेस्टमेंट हो जाता है, तो आपको प्राइजेस मिलने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं रैंकिंग के हिसाब से, तो आपको कुछ ना कुछ वैल्यू मिल सकती है उनके बेसिस पे। लिंक नीचे दिया हुआ है। Common captain Shadab, Jason Roy, अलग जाना तो Colin Munro, Mohammad Wasim junior, Saud Shakeel Ahmad को आप रोटेट कर सकते हैं। चलते हैं फैंटेसी टीम्स की तरफ। तो फिलहाल मैंने कैप्टन यहाँ पे शदाब को किया, वाइस कैप्टन मेरे पास जसन रॉय है। रॉय को दो करने के, कैप्टन वाइस कैप्टन करने के दो रीज़न है। एक तो कैचिंग बहुत अच्छी करता है, ये हमेशा आपको कैचिंग जोन्स पे खड़े होते हुए दिखते हैं, मिड ऑफ के ऊपर, लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ के ऊपर, तो वहाँ पे बॉल ट्रेवल करती है बहुत दफ़ा। मनरो को बैक किया है, एक्सपेक्ट करूंगा इस गेम में थोड़ी अच्छी पारी आई। आठ में से छः बार हेड टू के अंदर चला ये, बस वो आमिर का थ्रेट है थोड़ा सा, आमिर को ये खेल गया तो दिन हो सकता भाई का। हेल्स है, ख्वाजा नफ़े एक इंपॉर्टेंट क्रिकेटर जिस तरह से खेलते हैं, आजम खान, शदाब, शाह शाकिर। फिर यहाँ पे मेरे पास सस्टेन है जिनको मैं बैक करूँगा। टिमा मिल्स एक बहुत अच्छे गेंदबाज है, आप चाहे तो नसीम शाह को बैक कर सकते हैं, मना नहीं करूँगा, बट आप नसीम को ले रहे हो तो आपको फिर एक बॉलर एक बैटर छोड़ना पड़ सकता है, किसी और को छोड़ना पड़ सकता है। नसीम शाह बॉलिंग फर्स्ट में आप प्रीफर ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि बॉलिंग फर्स्ट में उनका एक या दो डेथ में आ जाता है हमेशा नसीम शाह का, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो बॉलिंग फर्स्ट में शायद ड्रॉप ना करो, बॉलिंग सेकंड में आप रिस्क ले सकते हैं। बट लास्ट गेम में बैकफायर किया था, आपको याद हो तो सेकंड इनिंग्स में आके मलान को बोल्ड किया था उसने। आजम खान महत्वपूर्ण क्रिकेटर है, कॉक्स भी अच्छे पिक है, और कॉक्स तब आएंगे जब टॉप ऑर्डर में हल्का सा कोलैप्स होता है तो कॉक्स को ऊपर भेजा जाता है, वरना आजम खान अपने आप को प्रमोट कर सकते हैं इस गेम के अंदर against his favourite team Quetta. Sarfaraz नीचे आते हैं, मतलब नहीं है कोई खास ज़्यादा। एलेक्स हेल्स फिलहाल लिया हुआ है, मूडी प्लेयर है, मैचअप स्टैंड के साथ छः में चार बार आउट हुआ है। रॉय इंपॉर्टेंट, मनरो अच्छे पिक है, रैली रशवा को फिलहाल मैंने प्रीफर नहीं किया because of his form and matchup against Shadab. Head to head number थोड़े से खराब रहे। ख्वाजा नफी को बैक किया जो आके पेस का इस्तेमाल करके रन बना सकता है। शदाब महत्वपूर्ण, इमाद को आप रोटेट कर सकते हैं, फहीम को बॉलिंग फर्स्ट के अंदर। शदाब खान तो खैर है। सऊद शाकिल अच्छा क्रिकेटर है, टच प्लेयर है। सलमान भी एक ठीक ठाक प्लेयर है, बट बात वो आती है पिछले मैच में भी स्ट्रगल कर रहे थे एक फेस के अंदर, कैच भी ड्रॉप हुआ इनका, बट वो क्या कर सकता है ना, तो मैच है, बहुत कैच ड्रॉपर है पीएसएल के अंदर, वो चलता रहता है, अपने हाथ में नहीं है, बस आ, कर क्या सकते हैं, मैच को देख सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। आमिर है, लिया हुआ है, ये बहुत अच्छी बॉलिंग करता है, बट एक विकेट निकालता मुश्किल से या फिर विकेटलेस जाता है। नसीम शाह ये भी उसी टाइप का बॉलर है, अबरार अटैकिंग बॉलर है, स्पिन डालता, अच्छा खासा विकेट्स निकाल सकता है।
वसीम रोटेट कर लेना भाई, इसको मैंने ले रखा है। टिमा मिल्स हैं और यहाँ सस्टेन को मैंने बैक किया, पिछले मैच में ठीक ठाक पॉइंट देखे गया था। तो देखते रहिए Stats Guruji, मिलता हूँ आपसे टेलीग्राम के ऊपर। सी सुन, लव you Abrar, और अबरार ही एक अच्छा ग्रैंड लीग पिक आपके लिए बन सकता है। नसीम सा हो गया, सी सुन।